दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि PNB1 का हिस्टरी आप कैसे चिक कर सकते हैं हिस्टरी का मतलब आप ट्रांजिक्षन हिस्टरी किस प्रकार चिक कर सकते हैं इस वीडियो में पूरी जानकारी आप सभी को मिलेगी इस वीडियो को आप सभी को पूरा लाच तक जरूर देखना है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम आसीस और आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले आप सभी को PNB1 अप्लिकेशन ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद यहां पे आपको T-PIN या M-PIN आपको डालना है तो यहां M-PIN में डाल लेता हूँ M-PIN डालने के बाद यहां पे आगे का इंटरफेस खुल के आ जाएगा यहां पे आप सभी को क्लिक कर लेना है यहां पे आ जाएना और यहां पे आने के बाद और स्कॉल करते हुए नीचे आ जाएंगे तो यहां पे आप सभी को एक option मिल जाएगा M-PASSBOOK को आप सभी को इस पर click करने के बाद यहां पर सबी को select account कर ले ना है जो आप account हो आप select कर लीजे अब ट्रांजक्शन पीरियड आपको चेक कर लेना है यहां पे click कर लीजे click करने के बाद यहां पर आप star transaction period पर click करेंगे यहाँ पर आपका details वाँगे कब से कब आप चाहते हैं अगर एक साल कर सकते हैं search पर click कर देंगे search पर जैसे click कर देंगे तो यहाँ पर दूस्तों देखेंगे यहाँ पर statement आपका जो है दिखाई देने लगा है तो यहाँ bank account number जैसे ही डाल लेंगे तो यह आपका password जो है खुल जाएगा तो मैं आप सभी के सामने bank account number डाल लेता हूँ bank account number डालने के बाद confirm पर click करेंगे जैसे confirm पर click करेंगे यह देखे यहाँ पर जो है यह आपका statement जो है download हो गया यह देखे इस तरीके से आप बहुत ही आसानी के साथ bank का statement जो है download कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई हो तो क्रपा करके इस वीडियो को लाइक करें अपने सभी दोस्तों साथ सेयर करें चैनल को अभी तक सब्सक्राइब निगा प्लेज सब्सक्राइब जरूर कर लिजे हमारे चैनल को साथ में notification bell call notification प्याउन जरूर कर लिजे आज के सब्सक्राइब में दोस्तों इतना है थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो जय हिंद वंदे मात्राम बाई बाई दोस्तों